विज़दस्मी का सही नाम असोक विज़दस्मी है जी हां सही सुना आपने क्योंकि महान समराट असोक के कलिंग्युद में विज़ई होने के दसमे दिन मनाय जाने के कारण इसे असोक विज़दस्मी कहते हैं इसी दिन समराट असोक ने बुध धम की दिख्चा ली थी विजदस्मी बौधों का पवित्र तोहार है एतिहासिक सत्यता है कि महराजा असोक ने कलिंगयुद के बाद हिनसा का माग त्याक करके बुध धम अपनाने की घोंशना कर दी थी बौध बन जाने पर वो बौध इस् तूपों, सिलालेखों, धम इस्तम्वों का निर्मान कराया। समराट असोक के इस धार्मिक परिवनतर से खुस होकर देश की जनता ने उन सभी समारकों को सजाया, समारा और उस पर दीपुत्सप किया। ये आयोजन हर सुलास के साथ दस दूनों तक चलता रहा, दसमें दिन समराट असोक ने राज़ परिवार के साथ पूझे भंते मोगिग्ल लिपुत्त तिस्से से धम दिख्षा ग्रह किये। धम दिक्षा के बाद समराट असोग ने पिर्टेग्या ली कि आज के बाद वो सास्त्रों से नहीं बलकि सांती और हिंसा से प्राणी मातर के दिलों पर विजय प्राप्त करेंगे। इसलिए संपूर बौध जगत इसे असोग विजय दस्मी के रूप में मनाता है। लेकिन कह जाता है कि ब्रहमणों ने इसे कालपनिक राम और रावन की विजय बता कर बहुजुनों के इस महत्मू उत्योहार पर कब्जा कर लिया। जहां तक दसहरी की बात है तो इससे जुड़ा तथ है यह है कि चंद्रगुप्त मौरे से लेकर मौरे समराज्य के अंतिम समराज ब विजय दस्मी का ही दिन था। उन्होंने असोग सब्द को हटा दिया और जश्न मनाया। इस जश्न में मौरे समराज्य के अलग अलग पुतले ना बनाकर एक ही पुतला बनाया और उसके दस सर बना दिये और उसका दहन किया गया। आपको बताने पच्छिस सो साल के असोग की व्रासत से जोडते हुए 14 अक्टूबर 1956 को असोग विजय दस्मी के दिन ही बावसाहिब डॉक्टर अंबेटकर ने 5 लाक लोगों के साथ बौत धम की दिख्छा ली थी। इसलिए हमें ये समझना चाहिए कि विजय दस्मी की हकीकत क्या है जिस विजय दस्मी को ह हम मनाते हैं आखिर उसका असली इतिहास क्या है विरो रिपोर्ट नैशनल इंडिया नियूस